खबर चुरहे आपके साथ होती है हमारी ऐसी ही बात इतना ही नहीं प्रत्यासियों के आरोपों के बीच अब सत्ताधारी पार्टी के बड़े पताधिकारी के भी आपत्य जनक बयान सामने आने लगे हैं अब हम आपको एक बयान सुनाने जा रहे हैं या बयान भाजपा पिछड़ा मोर्चा के जिला धच राम जीवन जैस्वाल का है तो सबसे पहले आप इस बयान को सुनिए तो आपने सुना कि बागी प्रत्यासियों से निपटने के लिए रणनीद को कैसे तयार किया गया है के दोरान उन्होंने एक बागी प्रत्यासियों का नाम भी लिया साथ में उन्होंने बागी प्रत्यासियों को भाजपा कारकरता मानने से भी इंकार कर दिया और विशिंदू परिशत का कारकरता होने का हवाला देते वे निर्दली प्रत्यासियों मनीश पांड़ने पर नि जिन निशाना साथ रहे हैं तो आपने सुना कि उन्होंने निर्दली प्रत्यासि मनेश पांडे को भाजपा करकरता मानने से साफ इंकार कर दिया और विश्विदू परसित का करकरता बताया अब हम आपको 2017 के नगर निकाल चुनाओं के बारे में भी बताएंगे लेकिन इससे पहले आपको एक और बयान सुनाने जा रहे हैं यह बयान नेता जी के बयान से पहले आया था और यह बयान निर्दली प्रत्यासि मनेश पांडे का है इस बयान में निर्दली प्रत्यासि मनेश पांडे अपने आपको बेहत पुराना एम सक्री भाजपा कर करता बताते हैं अब आप यह बयान सुनिये जो उनोंने कुछ दिनों पहले दिया था भारती जनता पार्टे के कुछ लोगों ने पिछली बार मुझे टिकट दिया और वह सीट में जब हार गया हारने के बाद से भी बराबर मैं प्रस्ट भूम अपनी तयार करता रहा कि अगली बार मुझे चांस मिलेगा मैं जीट करके दिखा दो लेकिन इस बार कुछ लोगों के द्वारा यह गलती की गई और मुझे टिकट नहीं दिया गया जिसके कारण मैं ज्यादा कुछ नहीं कहूंगा तोंकि मैंने भारतिंता पार्टी और विश्यंदू परस्थ बजरंग दलकले महनत की है परिश्रम किया है और प्रश्ट भूमी तयार किये यहां पर जब को चीज में आकर के मेरा टिकट काटा है तो मुझे बहुत ही हर्दय से कस्थ है और मैं बहुत ही परिशान हूं कि आगे इस तरीके से जो यह करते रहेंगे तो अपने सभी कारिकरताओं का बड़ा ख्रास्मेंट होता रहेगा और भारतिंता पार्टी के कारिकरता इसी तरह से के तूपते रहेंगे वारतिंता पार्टी के वास्तिक कार्य करता जो हम सहमें लगे रहे हमारे बाबा भी जनसंग में रहे हैँ जनसंग के संसापक सदसिरहा करते थे और हम लोग सदयों भाजपा की तरफ ही अपना कारिकरते रहे कभी तर दבח द नहीं देखा और आज जब से चन उन्निसों अथाननवे से राश्टी स्व्यं अन्ष्ट संग का स्वयahu रहा हूँ और बराबर शंट किए स्वय अन्ष हाध रहा करें मैं अर्गत्वन वर्ग भी किया मैं और जब से मैंने संग में कारिकरना परारम किया Sâng ने मुझे विश्विन्दू परिशत में भेजा उसमें विजरंग दल का संग मुझक रहा साथ वर्ष उसके गाद मैं करीब साड़ी चार साल जिलावपाद्धेक्ष के पतपर भी रहा और मैंने निरंतर संग को परिशत को और भाजपा को बढ़ाने का काम किया और आज उन्हीं भाजपा के कुछ बाहर से आयातित लोगों के द्वारा कभी भाजपा में नहीं दिखाई देते थे वो भी दिन था जब डाक्टर लक्षमी कान भाजपाई जी पुर्देश रदेक्षवा करते थे अकेले मैं माला पहनाता था इसी हाइवे पर्ष धोली में कोई दूसरा तो यह तो हुई बयानों की बात अब इन दोनों बयानों में कितनी सच्चाई है हम आपको इससे भी रूबरू कराते हैं दरसल 2017 के नगण निकाच चुनाओं में निर्दली प्रत्यासी मनीश पांडे ने भारती जंता पार्टी से टिकर लाकर भाजपा प्रत्यासी के रू कर पता लगता है कि बागी हुए निर्दली प्रत्यासी मनीश पांडे काफी समय से भाजपा से जुड़े हुए हैं साथ ही अगरवा भाजपा के कार करता नहीं है और केवल विशिंदु परिशिट के कार करता रहे हैं तो 2017 के निकाच चुनाओं में भाजपा ने उन्हें टिकट क्यों दिया था या एक बड़ा सवाल सिधौली की जनता के जैन में घूम रहा है साथ ही नेता जी के इस बयान के बाद मनीश पांडे के समर्तकों में भी नेता जी को लेकर काफी रोस दिखाए दे रहा है और होना भी चाहिए आखिर इतने बड़े दाइतुधारी क कुछ बोलने से पहले सौचना चाहिए था और जो बोल लहे हैं उसमें कहां तक सचाई है इसका भी द्यान रखना चाहिए क्योंकि आप भारती जनता पार्टी में हैं और भाजबा सच की राजनीत करती है तथा अच्छी-ची बड़ी पार्टीओं को सच की राजनीत करने क के दोरान भोल भी चटा दी है